हेलो प्यारे दोस्तों कैसे आप सब लोग आई होप आप सब लोग ठीक होंगे तो आज की इस यूडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ अपना शुरू से लेके आखिर तक का पूरा नाइट क्लीनिंग रूटीन किस तरह से जो है मैं अपना नाइट किचिन का को सिंक में रखा था और उनको मैं जो है एक बार वाटर से क्लीन करके सिरफ वाटर से उनको साइड में रख लूँगी ताकि मेरा सिंक एक दम खाली हो जाए और उसके बाद मैं स्टार्ट करूंगी अपना प्लीनिंग प्रोसेस शुरू से लेके आखिर तक आप आप लोग मैं सिंक एक तम खाली हो जाए और ऐसा मैं हमेशा करती हूँ उसके बाद मैं सिंक क्लीन कर लेती हूँ अच्छे से और फिर जो है मैं यूज करती हूँ अपना ये डिश वाश वाशर का सोप जो रहता है ये और इसको मैं एक वाटर ब्लोक करने वाला जो रहता हूँ से ब् रख लेती हूं ताकि आदे घंटे तक भिगोके भी रखना होता है ऐसा मैं हमेशा खाना खाने के बात करती हूं यूजवली बट आज जो है ये वीडियो परपस से मुझे करना था तो मैं पहले ही कर रही हूं अभी हमेरे खाने के बरतन बागी है तो यहां पर मैंने सारे बर साहर साईट क्लीनिंग स्टाट इस तरह से सबसे पहले मैं एक फोप कर लेता ऑपना जो है सारा और म Jestूहज़ के कपड़े से उसको बाइख कर देती हूं करने के बाद जो है जिस वानने में ना बरतन अब रखती हूं ताकि पानी clean drainage हो जाए उसको भी मच्छे से wash कर लेती हूं और एक बार मैं soap से clean करती हूं उसके बाद ही जो है मैं dry कपड़े से wipe कर लेती हूं ताकि सारे bacteria वगरा जो चले जाएं और final last में भी मैं एक बार clean करती हूं impact वो मैं सबसे आखिर में करती हूं तो इसी तरह से उसी कपड़े से मैं थोड़ा गिला करके वोल वगरा पे भी जो थोड़ा सा stain मार्क रहता है उसको भी clean कर लेती हूं और अच्छे से इस तरह से सब जो है cleaning हो जाती है और इस सारी process में जो है मैं warm water use करती हूं अब यहाँ प पर तो होंगे वो फटाफट से side by side clean होई जाएंगे तो खाना मैं निकाल देती हूं तो सारे जितने बड़े बरतन भी जो हैं वो भी साफ हो जाएंगे और इसी तरह से मैंने बेबी का भी food निकाल के रख दिया है जो भी मैंने बनाया था क्योंकि आज जो मुझे गैस चू अब इनको ऑल्मॉस्ट आदा घंटा हो चुका है वी घुय हुए हूए तो मैं नको डिश्वाशर में लगा देती हूं ऐसे ही मैं इनको करने की जूरूत नहीं है क्योंकि अला कर दिया था और से पहले मैंने वाटर में जो हैं अच्छे से रिंज कर लिया था तो आपको ज इस तरह से बर्ज़ास्ट करूंगी और ये सब करने के बाद भी बड़े बर्तन बागी रहे जाते हैं, उसी पानी में जो है मैं गैस के सारे ये सब सोप कर देती हूं, जितने भी बर्तन ट्रेंशेस हैं मेरे इसारी ये जो अंडर प्लेट्स और चूले के जो भी रहते हैं, उनको भी मैंने दिश्वासर में लगा दिया अब दिश्वासर के मैं यह इस सोप यूज करती हूँ यह डाल के मैंने टाइमर सेट हो चुका है और दिश्वासर अलड़ी क्लीन होना स्टार्ट हो गया है बचे हैं अभी जो बड़े वर्तन जो कि मुझे हाथ से करने पड़ते हैं तो अब जो है मैं इनको भी हाथ से कर लूँगी क्लीन और गैस को उससे पहले मैं जो है एक बार ड्राइ वाइप करने के बाद में अच्छे से सोप से स्क्रब कर लेती हूँ चूला मेरा इतना खराब नहीं था यह इसका जल चुका है पेंट इसलिए ऐसे दिखाई दे है इसी दिन से यह ब्लैक बिता है ऐसे ही मैंने साइड बाइट साइड जो है स्क्रबर से अच्छे से सोप से स्क्रब कर दिया है सब कुछ और इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया है ताकि जो है यह सोफ्ट हो जाएगा और इसके बाद यो है हम वाइप कर लेंगे ऐसे ही gas को भी मैं कर रही हूँ तो मैं बता रही थी आप लोगों ये already इसका color जो है paint गीला था तो ये चलके इस तरह से हो गया है वैसे मैं usually everyday ही clean करके सोती हूँ तो इसी लिए ही मैंने जो वो steel का plate जो है बाहर से मुझे मिल गया था वो ले लिया है आप देखना बाद में ज नीचे से इस तरह से हो गया था और मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था तो चलिए मैंने soap से जो है side by side सब clean कर लिया है और ऐसे ही उसको थोड़ी देर के लिए soap करके रख दूँगी ताकि जो है अच्छे से वो clean हो जाए उसके बाद मुझे थोड़ा सा उप पर भी clean करना है microwave भी clean करना है और wall पर भी मैं कर लेती हूं तो microwave को भी मैंने scrub कर लिया है अच्छे से microwave स्क्रब होने के बाद में जो है तो यहां पर मैंने एक बैकेट में clean water ले लिया है अब उसी से जो है मैं सब कुछ wipe कर दूँगी क्योंकि soap से already मैंने scrub करी दिया था और य काफी गरम होने की वजह से बर ठीक है मेरी habit है रोज मैं करती हूं यह सब और तो मेरे को इतना problem नहीं होता है तो ऐसे ही मैंने bowl को और gas को एकटम clean कर लिया है आखिर में आप देखना beginning में कैसा दिख रहा था और last में मेरा kitchen कैसा दिखता है एकटम अच्छा दिखने लगता ह और यह सब cleaning जो है ऐसे ही मैं daily करती हूं अगर आप लोगों को भी इससे related कुछ question है तो मैं ऐसे पूछ सकते हैं comment करके ऐसे ही मैंने जो है नीचे oven और rack सब कुछ clean कर लेती हूं एक बार में लगा देती हूं यह daily cleaning की वजह से और यह जो है fridge पे आरव ने coloring किया हुआ है जो कि यह kitchen के जो wooden के रहते हैं इन पर में एक वार scrub कर लेती हूं इतना ज्यादा sticky नहीं होते हैं वो क्योंकि हमारे इंडिन किचन में oil बहुत use होता है अगर आप cleaning नहीं करेंगे तो काफी जो है oily oily हो जाते हैं हाँ being pregnant मुझे थोड़ी problem होती है तो मैं 11 दिन कभी कभा skip कर देती देली तो चलिए kitchen हो गया मेरा clean वापिस मैंने सब चीजे रखने शुरू कर दी है अब मैं करूंगी बड़े बरतन clean यह ओ लेड़ी आदा घंटा हो गया इनको सोक होके तो इन में जो भी खाना था वो soft हो गया है अब मैं इनको हलके से rinse करके side में रख दूंगी सबसे पहले और उसके बाद drain water को drain करने के बाद में जो है उसको हाथ से ही scrub करके मुझे wash करना होगा अगर आप aluminium के dish washer में डालते हैं तो black color के हो जाते हैं और वो बहुती गंदे दिखाई देते हैं इसलिए मैं कभी भी aluminium के जो बरतन रहते हैं जैसे की cooker कड़ाई यह सब मैं नहीं डालती हूँ इनको मैं हमेशा hand wash ही करती हूँ और इनको जो है यह scrubber जो रहता है aluminium का उससे scrub करेंगे तो एकदम वैसे के वैसे नए दिखाई देते हैं कभी भी black नहीं होते हैं तो चलिए अब करते हैं water rinse already बरतन मेरे दूल गए है water rinse करने के रिए मैंने इसको open कर दिया है और फटा फट से scrub करके side by side रख दूँगी ऐसे ही जो बरतन साफ करने वाला जो डिबा रहता है इसको भी मैं डेली एक बार दो देती हूँ और इसके बाद तो हमारे चिरफ दो ही प्लेट दो तिन कटोरी होती है वो तो हम फटा फट से ऐसी हाथ से दो दो देती हूँ मैं या फिर मन खुदी खाना खाके कभी को बार दो देते हैं depend upon की मेरे को कितनी tiredness होई है क्योंकि as a pregnant ये काम बहुत ज्यादा होता है डेली का बट हाँ हम लोग करना ही पड़ता है और मैं कर लेती हूँ तो इसमें कोई खास बड़ी बात नहीं है सभी हम लोग ऐसे ही काम करते हैं अपने मुझे बता देना आप लोग या मैं कुछ और changes कर सकती हूँ लगता है आप लोगों को कि मुझे कुछ अलग तरीके से करना चाहिए तो वो भी मुझे से share जरूर करना तो यहाँ पे जो है सारे बरतन मेरे wash हो चुके हैं almost अब मैं इनको थोड़ी देर rinse होने के लिए रख द दिखाई देता है तो अलग ही feeling आती है आपको freshness फील होती है एकदम से तो यहाँ पे जो है नीचे काफी गंदा है मेरा फ्लोर आरव ने आटा गिरा दिया था आज वो भी मैं अभी cleaning कर लेती हूँ फटाफर से पहले सबसे पहले मैं broom कर लेती हूं इसे और उसके बाद में मैं moping करूंगी आप देख सकते हैं मेरे पीछे wall पे आरवने सब्जे कितना coloring किया है वो भी मुझे काफी time लगेगा cleaning करने में मैं करती रहती हूँ बीच बीच में लेकिन वो जो है दोबारा कर देता है उसका भी मैं कभी आप लोगे साथ में वीडियो शेयर करूंगी मैं क अब करके अच्छे से सबसे पहले मैं soap water से करती हूँ एक बार और फिर जो है मैं clean water से करती हूँ और ये भी मैं जो है करम पानी से ही करती हूँ अब जो है सारे बरतन मेरे rinse हो गए moping हो गई moping dry भी हो चुका है तो अब जो है मैं gas पे सारे चीज़े वापिस लगा दूंगी gas की plate and gas के जो भी stand रहते हैं यह सब मैं वापिस लगा देती हूँ अभी और उसके बाद जो है हमारा काम almost finish हो जाएगा ये plate जो है जो मैं tray दिखा रही हूँ ये बहुत ही useful है मुझे ये मेरे neighbor ने दी है उन्होंने दूसरा जो है stain and steel का अपना gas लगवा लिया था तो मुझे उन्होंने ये दिया पहले उनके पास भी यही वाला था उन्हों के भी जो गैस का पेंट बर्न हो जारता ब्लैक दिता था इसके लिए बट ये बहुत ही useful है अगर चाय वगएरा कभी दाल हमारे निकल जाए तो इस ट्रे में जो है वो रह जाती है नीचे तक नहीं जाती है बहुत useful है ये तो इस तरह से मेरे सारे बर्तन ड्राई हो चुके है और इनको मैं रखती हूं हमेशा अपने गैस के नीचे ओवन में और क्योंकि हमारी किचन बहुत ही छोटी है तो हमको सब समेट करना अब आती है लास्ट प्रोसेसिंग मैंने ये all-purpose cleaning का जो है किचन फिड करता हुआ देखके दिल एकदम खुश हो जाता है चलिए मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो में अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके मुझे बताना आपको कैसे लगा मेरा क्ली निंगा